क्लास फोर्थ सब्जेक्ट हिंदी लेसन सेवन दो प्राकरती वैद्दिय टू नैच्रल डॉक्टर्स इस कहानी से लेखक हमें समझाना चाहता है कि कहानी स्टोरी समझाना अंडरस्टैंड लेखक आउथर पुराने समय में जब दवाइया नहीं होती थी डॉक्टर नहीं होते थे आस्पिटल माने डॉक्टर दवाइया माने मेडिसीन पुराने समय में उल्डन टाम इन दा ओल्डन टाम विच देयर वर नो मेडिसीन नो हॉस्पिटल नो मोर डॉक्टर तब हम प्राकरती से अपना इलाज करते थे प्राकरती मींस नेचर इलाज माने ट्रीटमेंट देन वी यूस तो ट्रीट आवर सेल बाई नेचर प्राकरतिक दवाईयों से कोई भी नुकसान नहीं होता है प्राकरती नेचरल दवाईयां मेडिसीन नुकसान हार्म देयर इस नो हार्मज फ्रॉम नेचर मेडिसीन पहले के लोग जड़ी बूटियों का परियुग अपने दिन चरिए में करते थे जड़ी बूटियां, हर्प्स, परियोग, यूज, दिन्चरिय रूटीन Earlier people used हर्प्स in their daily routine जो हम प्राकर्ती से प्राप्त होती थी which we used to get from nature जैसे जानवर, पंची, पेरपौदे आदी like birds, animals, trees, plants, etc शायद इन्ही कारणों की वज़ा से उनकी उम्र जादा लंबी होती थी उम्र माने एज, लंबा, लॉंग, कारणों, प्रॉबरली, शायद बिकॉज, ओके and probably because of these reasons, his life was much more longer and वे पुराने लोग कम बिमार पड़ते थे बिमार माने सिख, कम माने less those older people used to get sick less क्योंकी वे सारी चीजे सुद और प्राकर्तिक परियोग करते थे प्राकर्तिक माने सुद माने pure होता, चीज माने think सारी माने whole या all because they used to use all things pure and natural पर आज हमने प्राकर्तिकी चीजों को छोड़ दिया है छोड़ना माने leave but today we have given up the things of nature हम लोग आज कल artificial चीजों का ज्यादा परियोग कर रहे हैं परियोग माने use we are using more artificial thing nowadays जिसके कारण अनेक तरहां की बिमारियां हमारे शरीर को आ पकड़ती हैं शरीर माने body, बिमारियां, disease due to which many types of disease catch our body इसी लिए हम ज्यादा प्राकरती और जड़ी बूटियों का परियोग अपने जीवन में करना चाहिए इस कहानी में इस तरहां की दो जड़ी बूटियों के बारे में बताया गया है जैसे तुलसी, नीम, in this story two similar harps are told like तुलसी and नीम अब इसके बाद ये pictures आ रही हैं, ये सब medicine है ये पुराने टाइम में यूज होती थी, आज भी हरबल में इन्ही जड़ी बूटियों का यूज होता है इन्हीं harps का यूज होता है तो I think you understand what is the means of this story okay, Allah face, see you if any doubt, then message me in my personal whatsapp, okay see you